नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले यूरोपियन क्रिकेट टी टेन की जो मैच है HBSC versus PIC की, इसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच का हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन आप कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों, आपने अगर मेरे चैनल को अब आपके अपने चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पोस्ट रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं माई टीम पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग में अगर आप देखें तो हमारे पास कुल मिला के दो तीन अच्छे ऑप्शन है, लेकिन मैं टी विजय के साथ ही जाऊंगा क्योंकि इनका परफॉर्मेंस सबसे बेस्ट रहा है। बैटिंग की अगर बात करें तो बैटिंग में मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं तीन अच्छे खासे बैट्समैन को मैंने ले लिया है। टी वागबुर्ग वाग बरुख को ले रहा हूँ, एम बाबर को ले रहा हूँ, एस अली को ले रहा हूँ। तीनों के तीनों बेस्ट बैट्समैन है। ऑलराउंडर्स की बात करें तो एम कामरान ने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, इसके बाद एम सिंह का भी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है और एस अहमद का भी काफ़ी बढ़िया अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है। तो इन तीनों को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। इसके बाद गेंदबाजी में मैंने इस बार चार ऑप्शन चूज़ किए, जे डी मे को ले रहा हूँ, ए मोहम्मद को ले रहा हूँ, उसके बाद मैंने बी बुडानी बुडान डिक डिजिक को इस टीम में ले रहा हूँ, एफ विंग को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चार गेंदबाजों को मैंने शामिल किया है। अगर आप इन चारों को अगर एक साथ लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं सबसे बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले मैंने कामरान को कैप्टन बनाया और एम बाबर को वाइस कैप्टन बनाया। इनका दोनों के स्टैट्स मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। इससे पहले हम टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने कीपिंग में टी वी सी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो तीन बल्लेबाज है, एस अली, एम बाबर और टी वार्बर्ग। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो कामरान है मेरे पास, एम कामरान, एस अहमद और एम सिंह, तो तीनों के तीनों बेस्ट है दोस्तों। उसके बाद गेंदबाजी में ऑफकोर्स मेरे पास चार इस बार ऑप्शन है। हाँ, एक ऑप्शन थोड़ा रिस्की ज़रूर है, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, ज़रूर आप इनको ले सकते हैं। अगर बात करें तो चार गेंदबाज मेरे पास एफ विन विंक है, जे डी मे है, ए मोहम्मद है और बुडे बुडेन डिजिक है, बुडन डिजिक। तो इस तरह से अच्छी खासी टीम बन चुकी है। ज़रूर मैं आपको इस टीम को अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा, लेकिन मेरी सलाह रहेगी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेस्ट टीम है, दोनों के लिए ज़्यादा अच्छी टीम है। आप दोनों इस लीग इस पर लगा सकते हैं, लेकिन सोच समझ कर अपने हिसाब से इस टीम को ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग के लिए लगाना है, आप अपने हिसाब से लगाइएगा।
चलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो मैंने यहाँ पे देख सकते हैं कैप्टन एम कामरान को बनाया, वाइस कैप्टन एम बाबर को बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है और अभी तक इन दोनों टीमों में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस इन दोनों का ही रहा है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था मैं स्टैट्स ज़रूर बताऊंगा। तो यहाँ पे एम कामरान की अगर बात करें तो अभी तक दो मैचेस खेले और दोनों में इन्होंने एक में दो विकेट और एक में तीन विकेट, इस तरह से पांच विकेटें अभी तक दो ही मैचेस में ले चुके हैं। और साथ ही साथ एक मैच में उनको बल्लेबाजी आई थी लेकिन इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है। बल्लेबाजी में उन्होंने नौ गेंदों में दो ही रन बनाए थे। अगर आपको बता दूं कि कामरान ने एक मैच में एक सौ छत्तीस पॉइंट दिए हैं और एक मैच में हंड्रेड पॉइंट दिए मेरे ख्याल से। तो इस तरह से ये दोनों मैच में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को ले सकते और आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। अगर आप बात कर लेते हैं एम बाबर की, जी हाँ दोस्तों, एम बाबर ने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। दोनों मैच में इनको बल्लेबाजी भी आई है, गेंदबाजी भी मिली है। एक मैच में उन्होंने सोलह गेंद, माफ़ कीजिएगा, छः गेंदों में सोलह रन बनाए और एक मैच में नौ गेंदों में तेईस रन बनाए। एक एक मैच में उनको एक विकेट मिली और एक मैच में उनको तीन विकेटें मिली। तो दोनों मैचेस में इन्होंने एक ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया है, जिससे कि काफ़ी आपको फ़ायदा हो सकता है अगर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको अभी वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं आगे ज़रूर आपको इसको इनको कैप्टन भी बना के दिखाऊंगा। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। ज़रूर इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए इस टीम को क्लोज करते, सेव कर लेते और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। अगर दूसरी टीम की बात करें तो टीवीसी को तो इस टीम में रखा ही है, लेकिन एम इयास कुछ दिनों पहले एक सीरीज़ में आए थे, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था इन्होंने, तो इसीलिए मैं इनको ज़रूर लूँगा और परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। अगर देखते बैटिंग की बात करते हैं तो बैटिंग में मैंने एस विन विन को इस टीम में शामिल रखूँगा ही। उसके बाद एस बा, एम बाबर और एस अली, इन तीनों को इस बार फिर से मैंने शामिल कर लिया है। तो इस तरह से आप ज़रूर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे तीन ऑलराउंडर फिर से एम बाबर, एम सिंह और यहाँ पे एस अहमद। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर, तीनों की तीनों बेस्ट है, वही तीन ऑलराउंडर है। यहाँ पे चेंज करना थोड़ा मुश्किल है, तो मैं अगले टीम में ज़रूर कोशिश करूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे जे डी मे को ले रहा हूँ, फिर से यहाँ पे देख सकते हैं एम बुड बुडेनिक को ले रहा हूँ और एफ विंग को ले रहा हूँ। तो इस तरह से दूसरी टीम भी हमारी अच्छी खासी बन चुकी है। हाँ, अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार गेंदबाज पिछले टीम में लिए थे, इस टीम में दो ऑलरेडी कीपर ले चुका हूँ, तो यहाँ पे एक गेंदबाज मैंने ऑलरेडी कम कर दिया है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हो देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे एम बाबर को कैप्टन बना रहा हूँ, टी वी सी को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो ऑफकोर्स फिर से इनके स्टैट ज़रूर देखेंगे, लेकिन उससे पहले टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास दो कीपर है और दोनों की दोनों दोनों की दोनों काफ़ी बेस्ट कीपर है। तो आप इन दोनों के एक साथ लेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग तो आपको पक्का हो सकती है। तो इसीलिए मैंने इन दोनों कीपर को यहाँ पे एक साथ शामिल कर लिया। तो जैसे कि टी वीजी और एम इयास, इस तरह से दोनों कीपर है। अगर बात करें बल्लेबाजी की तो देख सकते हैं एस विंग को ले रहा हूँ, एम बाबर को ले रहा हूँ, एस अली को ले रहा हूँ। तीन अच्छे खासे बल्लेबाज भी चूज़ करने के बाद मेरे पास ऑलराउंडर वही रखे मैंने इस बार। अगली टीम में ज़रूर कोशिश करूंगा चेंजेस करने की। M Kamran, S Ahmed, M Singh, इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर मैंने इस टीम में चूज़ किए। अगर बात करें तो फिर से गेंदबाजी में बी बोर्ड जी को ले रहा हूँ, एफ विंग को ले रहा हूँ, जी डी मे को ले रहा हूँ। तो ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों, काफ़ी अच्छी और ख़तरनाक है। ज़रूर इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, या साथ साथ अगर आप स्मॉल लीग भी लगाते हैं तो वो भी आप जीत सकते हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, इस टीम को दोनों लीगों के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीगों के मतलब एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग दोनों भी लगा सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो फिर से यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एम बाबर को पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, इस टीम का उनको कैप्टन बना रहा हूँ। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि इनका परफॉर्मेंस किस तरह से रहा है। एक मैच में सोलह छः गेंदों में सोलह रन एक विकेट, एक मैच में नौ गेंदों में तेईस रन तीन विकेट, तो काफ़ी खतरनाक परफॉर्मेंस है, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। ऑलरेडी मैं बोल चुका था पिछले टीम में, ज़रूर मैं आगे आपको इनको कैप्टन बना के दिखाऊंगा। अगर बात करें वाइस कैप्टन की तो इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है दोस्तों। और ये एज अ विकेट कीपर है तो सिर्फ इनको बैटिंग मिलती है, बॉलिंग इनको नहीं मिलती है और टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने पहली गेंद में तो 25 गेंदों में अट्ठावन रन बनाए थे और सत्रह गेंदों में छियालीस छियालीस रन दूसरी गेंद में मैच में बनाए थे। तो इसी वजह से यहाँ पे दोनों मैचेस में इन्होंने काफ़ी खतरनाक स्ट्राइक रेट से अच्छी खासी बैटिंग की है। तो इनको आप कहीं ना कहीं कैप्टन और कहीं ना कहीं वाइस कैप्टन दोनों लगा सकते हैं। और साथ ही साथ कीपर होने की वजह से हमें एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट भी दे सकते हैं, जैसे बैटिंग में तो देंगे लेकिन कैचिंग, स्टंपिंग या रनआउट में भी ये पॉइंट दे सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो वो भी टीम काफ़ी अच्छी बनी है दोस्तों, ज़रूर हम देख लेते हैं तीसरी टीम को। यहाँ पे फिर से टी विजी को ही ले रहा हूँ, इसके अलावा किसी और कीपर को नहीं लूँगा। बैटिंग की बात करें तो एम एन सिंह को इस बार लिया है, इनको अभी तक दोनों टीमों में नहीं ले पाया था। उसके बाद एम बाबर को ले रहा हूँ और एस अली को वापस ले रहा हूँ। तो इस तरह से ये टीम भी काफ़ी ज़बरदस्त और ख़तरनाक बनने वाली है। ऑलराउंडर की चार बात करें तो चार ऑलराउंडर इस बार लिए है, अभी तक एक भी टीम में ऐसा नहीं किया था कि एम कामरान को ले रहा हूँ, एम सिंह को भी यहाँ पे ले रहा हूँ, एस अहमद को, ए अहमद को माफ़ कीजिएगा ले रहा हूँ और एस अहमद को भी यहाँ पे ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है और चारों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं, इन चारों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो जे डी मे को ले रहा हूँ, उसके बाद फिर से बी बॉन्डेजिक को ले रहा हूँ और एफ विंग को इस टीम में वापस शामिल कर रहा हूँ। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं टी विजे को वापस इस टीम का कैप्टन बनाया, पिछले टीम में वाइस कैप्टन थे, और एम सिंह को वाइस कैप्टन बना। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, जरूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। इसके अलावा भी मैं आपको जरूर कहूँगा एस अहमद ने ला, लास्ट मैच में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था, मेरे ख्याल से 146 में 142 पॉइंट उन्होंने यहाँ पे दिए थे, तो इनको भी आप कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। एक और ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, वो भी मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा यहाँ पे। हाँ, एफ विंक ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, जे डी में भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने लास्ट मैचेस में ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लेकिन दोनों मैचेस में जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया मैंने उनको ही कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो आप अपनी मर्जी से कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। टी विजी को मैंने इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर तीन बल्लेबाजों को ले रहा, N Singh, S M Babar, S Ali. अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ, M Kamran, A Ahmed, S Ahmed और एम सिंह। अगर गेंदबाजी की बात करें तो बी बॉन्ड बॉन्डिजिक को इस टीम में फिर से ले रहा हूँ, एफ विंग को ले रहा हूँ और जे डी मे को ले रहा हूँ। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है और अच्छी खासी टीम बनी है, तो इससे आप ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीगों के लिए काफ़ी बढ़िया टीम है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपनी मर्जी से इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीग भी एक एक लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो फिर से इनके स्टैट्स आपको मैं ज़रूर दिखाऊंगा। ऑलरेडी मैं टी विजे के तो स्टैट्स आपको दिखा ही चुका हूँ, फिर से अ, बोल देता हूँ कि एक मैच में उन्होंने 25 गेंदों में अट्ठावन रन बनाए थे, तो एक मैच में 17 गेंदों में 46 रन बनाए थे। अगर बात करें एम सिंह की तो इन्होंने दोनों मैचेस में विकेट अच्छे लिए दोस्तों, एक मैच में दो विकेट लिए थे, एक मैच में एक विकेट भी लिया था और नौ रन भी बनाए थे। तो यानी बैटिंग की जो भी अच्छी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं, या ऑलरेडी मैं आपको और भी ऑप्शन बता चुका हूँ, एफ विंग को भी आप बना सकते हैं या फिर एस अहमद को भी बना सकते हैं। तो, तो आप देख सकते हैं, अगर आपको वाइस कैप्टन चेंज करना है तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ये अच्छे रहेंगे, मुझे ऐसा लगता है कि कंसिस्टेंसी दोनों मैचों में अच्छा किया है इन्होंने, तो काफ़ी बढ़िया टीम है। फिर से इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और तीसरी आखिर में आपको यही कहूँगा कि इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप ज़रूर चेंजेस कर तक सक, कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है क्योंकि काफ़ी अच्छी टीमें बन चुकी है। और अगर आप फिर भी चेंज करना चाहें तो एक आध एक आध दो चेंजेस आप ज़रूर कर सकते हैं।
तो आई होप आपको मेरी ये तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि टीमों में कुछ भी चेंजेस होते तो आपको मैं टेलीग्राम के द्वारा बता सकूँ, या फिर कुछ भी अपडेट रहती मैच के बारे में तो वो उसके बारे में भी आपको मैं बता सकूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।